Welcome boys and girls. आज के Economics के लेक्चर सीरीज़ में हम बात करेंगे योजना आयोग के बारे में और जितनी भी योजना आयोग ने जितनी भी योजनाएं बनाई हैं, ठीक है, उसको क्रमबद्ध तरीके से देखेंगे, ठीक है। सारा स्लाइड होगा Hindi में और शुरुआत के तीन से पाँच स्लाइड जो हैं वो इंग्लिश में हो सकते हैं, ठीक है। तो मेरा नाम है राजेंद्र, आगे देखते हैं, ठीक है। तो ये मेरा प्रोफाइल है, यदि आप पढ़ना चाहें तो। यदि आप अर्थव्यवस्था विषय की तैयारी जो है शुरू से करना चाहते हैं तो ऊपर एक लिंक आ रहा होगा, ठीक है, तो उस लिंक पर क्लिक करें और सारा जो है शुरू से देखें। अब क्यों देखें तो overview of economics, basics of economics, GDP, GNP, per capita income, Bharat और छत्तीसगढ़ की आर्थिक स्थिति और इन सभी से रिलेटेड एक टेस्ट सीरीज़ वीडियोस, ठीक है। तो इतने जो वीडियोस मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है, है ना, हो सके तो शुरुआत से देखिएगा क्योंकि सारा लेक्चर सीरीज़ जो है वो इंटीग्रेटेड फॉर्म में है, ठीक है। तो टॉपिक लिस्ट देखते हैं। इसके पहले वीडियो में हमने अर्थव्यवस्था क्या है इस चीज़ को कवर कर दिया था, नियोजन किसे कहते हैं, उसके प्रकार, उद्देश्य व प्राथमिकताएं किसे कहते हैं, इसको कवर कर लिया था, ठीक है। आज के वीडियो में इन दो चीज़ों को देखेंगे। तो पहला क्या है, योजना आयोग और उसके कार्य, ठीक है। तो भारत में नियोजन पहले कैसे होता था ये सारा चीज़ देखेंगे, ठीक है। डायरेक्ट योजना आयोग के बारे में नहीं देखेंगे और पहले पंचवर्षीय योजना से लेकर सातवीं पंचवर्षीय योजना तक देखेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद के लेक्चर्स में हम क्या देखेंगे, आर्थिक सुधार। आज के वीडियो में नहीं होगा ये, अगले वीडियोस में होगा ये इधर, ठीक है। तो ये ऑलरेडी कवर हो चुका है आपके सिलेबस के यहाँ तक, ठीक है। इस वीडियो में हम ये वाले पोर्शन को कवर करेंगे, ठीक है, यहाँ तक एटलीस्ट, ठीक है। अब शुरू करते हैं भारत में नियोजन। इसके पहले अब तक हमने क्या देख लिया था कि नियोजन क्या है, नियोजन के कितने प्रकार हैं और प्राथमिकताएं, उद्देश्य वगैरह सारा कंप्लीट कर लिया था। अब भारत में देखते हैं कि नियोजन किस प्रकार से होता है। तो सबसे पहले उसमें देखेंगे इतिहास देख लेंगे, ठीक है। भारत में नियोजन का इतिहास के सबसे पहले जो है भारत में नियोजन की शुरुआत कैसे हुई, ठीक है, या फिर कहाँ नियोजन जैसा शब्द लिखा हुआ था, ठीक है, या फिर होना चाहिए लिखा हुआ था। उसके बाद हम पढ़ेंगे योजना आयोग के बारे में, ठीक है। उसके बाद उसके कार्य पढ़ेंगे क्योंकि ये दोनों जो है आपके मेंस के मेंस के टॉपिक हैं एकदम, ठीक है। उसके बाद नियोजन की प्रक्रिया को देख लेंगे थोड़ा बहुत क्योंकि ये थोड़ा सा जाने रहे हैं पहले से तो बेहतर है, ठीक है। उसके बाद पंचवर्षीय योजना से शुरू करेंगे सातवीं पंचवर्षीय योजना तक। इसके पहले भी टॉपिक लिस्ट में बता दिया था, ये बाकी जो है बाद में करेंगे। तो ये पूरा नियोजन को मैंने इतने टॉपिक्स में बांट के रखा हुआ है, तो इसलिए ये चीज़ मैंने आपको देखा है कि नियोजन से रिलेटेड इतना चीज़ जो है हमको पढ़ना है, है ना। सिर्फ ये वाला टॉपिक नहीं पढ़ना है, वो इसलिए नहीं पढ़ना है क्योंकि हम लोग सिर्फ मेंस की तैयारी के लिए वीडियो नहीं है, है ना। ये इंटीग्रेटेड है प्री और मेंस दोनों का, इसीलिए एक साथ देखेंगे।
तो सबसे पहले देखते हैं भारत में आयोजन का इतिहास कैसा रहा है, ठीक है। तो 1930 के आसपास में भारतीय बुद्धिजीवियों के मन में इस आयोजन को लेकर चर्चाएं जो है शुरू हो गई थी। कब? 1930 के आसपास में, ठीक है, कि बात उठने लगी भाई कि आयोजन जो है होना चाहिए, ब्रिटिश सरकार के द्वारा होना चाहिए, क्योंकि उस समय भारत तो आज़ाद हुआ नहीं था, तो कम से कम आयोजन जो है ब्रिटिश सरकार करवाए, ठीक है। तो आयोजन की सबसे पहली जो रूपरेखा है, ठीक है, वो कहाँ पाई गई? तो एक बुक है जिसका नाम है the planned economy of India. किसने लिखा है? विश्वेश्वरैया, एम विश्वेश्वरैया ने लिखा है इस चीज़ को, इस बुक को। उसमें सबसे पहली बात, सबसे पहली बार भारत में नियोजन है उसकी रूपरेखा प्रस्तुत की गई थी सबसे फर्स्ट टाइम, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एज ए जनरल नॉलेज आप याद रखिएगा, है ना। उसके बाद कई प्राइवेट, ये भी प्राइवेट है ना, ऐसा नहीं है कि ये कोई सरकारी या औपचारिक है। ये उसके बाद फिक्की मतलब चैम्बर ऑफ कॉमर्स है ना, तो इन्होंने भी अपना एक प्रस्ताव रखा कि मतलब इस तरह का आयोजन होना चाहिए। तो ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। कांग्रेस ने भी कांग्रेस योजना बनाई थी 1938 में, जिसमें जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष थे, ठीक है। तो ये भी उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन देख लीजिएगा एक बार, पढ़ना तो ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद अब शुरू होता है औपचारिक रूप से आयोजन की जो है शुरुआत कैसे हुई, ठीक है। तो 1944 में ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, एक योजना तथा विकास विभाग की स्थापना की, ठीक है। कब? 1944 में। तो यहाँ से जो है औपचारिक रूप से योजना की जो है शुरुआत होती दिखाई देती है, ठीक है, क्योंकि एक डिपार्टमेंट बनाया गया जिसका काम था योजना बनाना। कब? 1944 में। और इसका नेतृत्व कौन कर रहे थे उस समय? भारत में वायसराय होते थे, ठीक है ना। तो ये वायसराय के नेतृत्व में इस विभाग को शुरू किया गया और इस विभाग का काम था योजना बनाना, ठीक है। तो 1944 के जस्ट 2-3 साल के बाद तो भारत आज़ाद हो गया था, है ना। तो उससे पहले 1946 में जब संविधान सभा की स्थापना कर दी गई थी, यानी कि जब संविधान बनाने की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो गई थी, उस समय क्या हुआ, एक योजना सलाहकार बोर्ड की स्थापना की गई, ठीक है। कब? 1946 में। इसका काम क्या था? ये जो योजना तथा विकास विभाग है जिसकी स्थापना किसने की थी? अंग्रेजों ने। इसका नेतृत्व कौन कर रहे थे? वायसराय। तो इन्होंने 2 साल में क्या काम किया, यानी कि 1944 से लेकर 1946 के बीच में उन सभी कार्यों का ये लोग ये क्या कर रहा था, समीक्षा कर रहा था, ठीक है। समीक्षा करने के लिए योजना सलाहकार बोर्ड की स्थापना की गई 1946 में, ठीक है। इसके कार्यों का मूल्यांकन कर रहा था ये योजना सलाहकार बोर्ड, ठीक है। और भी कई नाम आए, बम्बई योजना, सर्वोदय योजना, जन योजना, ऐसे, ठीक है। तो ये सब इंपॉर्टेंट बिल्कुल भी नहीं है। 3 पॉइंट है स्लाइड में इंपॉर्टेंट, एक तो ये है, ठीक है, एक तो ये है और एक तो ये है। तो यदि क्वेश्चन में पूछे कि आयोजन की शुरुआत जो है भारत में सबसे पहली बार आज़ादी के बाद शुरू हुई, तो ये गलत है, ठीक है। 1944 में शुरू हो चुकी थी, वो भी औपचारिक रूप से, है ना। और 1946 में योजना सलाहकार बोर्ड की स्थापना भी कर दी गई थी, ठीक। तो अब आगे स्लाइड में बढ़ते हैं, इतना समझ में आ गया होगा आपको, है ना।
तो अब देखते हैं भारत में नियोजन की विशेषताएं। तो ये विशेषताएं क्यों देखें, तो इसका जो पहले वीडियो था, ठीक है, उसमें मैंने बताया था आपको कि नियोजन के प्रकार, ठीक है। तो नियोजन के प्रकार की जब हम लोग बात कर लिए थे, ठीक है, तो अब ये जानना तो ज़रूरी है कि मतलब भारत में नियोजन उन प्रकारों में से कौन से प्रकार का यूज़ करते हैं भारत में नियोजन, ठीक है। भारत में जो नियोजन की प्रक्रिया है तो वो जितने भी टाइप्स बताए थे, ठीक है, नियोजन की, उनमें से कौन से टाइप्स अप्लाई होते हैं भारत में नियोजन में, वो इसमें मैंने लिखा हुआ है, ठीक है। तो एक एक करके देखते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था क्या है, तो मैंने आपको सबसे शुरू में ही बताया था कि एक मिश्रित अर्थव्यवस्था है, ठीक है, मिश्रित अर्थव्यवस्था यानी कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था और समाजवादी अर्थव्यवस्था, तो इन दोनों के गुण जो है इसमें है भारतीय अर्थव्यवस्था में, ठीक है। तो इसीलिए इसका स्वभाव कैसा है, इसके आयोजन का स्वभाव निदेशात्मक है, ठीक है, इम्परेटिव प्लानिंग बताया था मैंने जिसको, निदेशात्मक, ठीक है, जिसमें लघु प्रशासनिक इकाई होता है, है ना। अब आपको याद आ रहा होगा लघु प्रशासनिक इकाई होता है, उसमें दंड दंड की नीति नहीं होती, सिर्फ प्रेरक तरीके से काम किया जाता है, निजी क्षेत्र की जो है भूमिका ज़्यादा होती है, ठीक है। सरकार का क्या काम होता है, प्लानिंग बनाना, एग्जीक्यूशन का काम निजी संस्थाएं करती हैं। तो यदि अब मैं बता रहा हूँ तो आपको यदि पिछले वीडियो के स्लाइड्स आपको दिखाई दे रहे होंगे मन में तो अच्छी बात है, नहीं तो आपने ध्यान से नहीं दिखा है वीडियो को, ठीक है। ये तो हो गया निदेशात्मक है, ठीक है। उसके बाद योजना आयोग एक सलाहकारी संस्था है, ये क्या करता है, सलाह देता है बस। तो जैसे मैंने बताया कि प्रेरक है ना, तो प्रेरक आयोजन में क्या होता है कि अप्रत्यक्ष रूप से, सांकेतिक रूप से सरकार जो है डायरेक्शन देता है, ठीक है। तो ये सलाहकारी संस्था है, कौन, योजना आयोग, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में चलते हैं, प्रोत्साहन के आधार पर कार्य करते हैं। तो मैंने बताया कि निजी संस्थाएं जो है इंडिया में भी है, ठीक है, प्राइवेट को बढ़ावा दिया जा रहा है। तो प्राइवेट का काम है कि मतलब उत्पादन वगैरह को बढ़ाना, ठीक है, जो भी योजना में जो तय किया गया है उस चीज़ को जो है आगे बढ़ाना, ठीक है, निजी क्षेत्र के माध्यम से। तो ये भारतीय नियोजन की विशेषताएं हैं। उसके बाद आयोजन का स्वरूप कैसा है, विकेंद्रीकृत है, तो ये स्वाभाविक है, है ना, निदेशात्मक आयोजन है, तो आयोजन का स्वरूप कैसा होगा, विकेंद्रीकृत, ठीक है। उसके बाद ये सबसे थोड़ा सा इम्पोर्टेंट और अलग पॉइंट है कि उस आयोजन की दो प्रकार बताया था मैंने आपको, ठीक है। उसमें बताया था कि संसाधनों के आकलन के आधार पर, तो वित्तीय और भौतिक बताया था आपको, ठीक है। तो भारत में क्या है, भौतिक ना हो, वित्तीय ना होकर के भौतिक है, मतलब पहले भौतिक संसाधनों का आकलन कर लिया जाता है, है ना। उसके बाद क्या कर दिया जाता है, उसमें मनी को मल्टीप्लाई कर दिया जाता है, ठीक है। यानी कि जैसे वन जो है एक संसाधन है, ठीक है, भारत में, ठीक है, तो इसको कैलकुलेट कर लिया कि पूरे भारत में इतना हेक्टेयर जो है वन है, तो मान के चलिए कि सौ हेक्टेयर भारत में वन है, ठीक है। तो अब इसका वित्तीय कैलकुलेशन कैसे होगा, तो ये सोचेंगे कि अगले साल जो है हमको डेढ़ सौ हेक्टेयर तक जो है वन कर लेना है, ठीक है। और क्या करना है इसमें से हमको, जैसे अभी इसमें से सौ रुपये की कमाई हो रही थी, ठीक है, भारत को, तो अगले वर्ष ऐसा प्लान होना चाहिए कि इसमें डेढ़ सौ रुपये का यानी कि पचास रुपये ज़्यादा का अर्निंग हो। तो ये हो गया मॉनेटरी, है ना, यानी कि पैसे के आधार पर कैलकुलेट कर लिए। और ये हो गया भौतिक, ठीक है, कि मतलब सौ हेक्टेयर था, है ना, सौ हेक्टेयर था वन, उसको क्या करना है डेढ़ सौ हेक्टेयर, तो ये हो गया क्या भौतिक। और जब इसी में पैसे को इन्वॉल्व कर लेते हैं तो ये हो जाता है वित्तीय, ठीक है। अब समझ में आ गया होगा आपको। भारत में आयोजन जो है पाँच वर्ष के लिए होता है, तो आपने सुना ही होगा पंचवर्षीय योजना, पंचवर्षीय योजना, तो पाँच वर्ष के लिए आयोजन होता है, ठीक है। तो ये देख लिया हमने क्या भारत में नियोजन की विशेषताएं, ठीक है। तो यदि पूछे क्वेश्चन में कि भारत में नियोजन की विशेषताएं, तो ये जो है छः पॉइंट आपको लिखने पड़ेंगे एज it is, या अपने तरीके से जमा लेंगे और भी अच्छा, ठीक है। तो मे भी हो सकता है कि साठ वर्ड में लिखने आ जाए, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं योजना आयोग। तो हम लोगों ने जान लिया था कि भारत में योजना योजनाएं जो है कौन बनाता है, योजना आयोग बनाता है, ठीक है। तो योजना आयोग की जो जो विशेषताएं हैं उसको एक एक करके देखेंगे। तो योजना आयोग और उसके कार्य से रिलेटेड अभी तक मेंस में मैंने अभी तक देखा है क्वेश्चन पेपर में, तो उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन तो अभी तक आया नहीं है, ठीक है, कि योजना आयोग क्या है और उसके कार्य लिखे हैं, है ना। तो मे भी इस बार आने के ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि योजना आयोग अब तो रहा नहीं है ना, तो नीति आयोग है इसकी जगह, तो इसीलिए, ठीक है। या तो हो सकता है कि नीति आयोग आ जाए इसकी जगह, तो अब देखो क्या होता है। लेकिन सिलेबस में योजना आयोग है तो सबसे पहले हम अभी हम लोग योजना आयोग को पढ़ लेते हैं। तो योजना आयोग की जो स्थापना है वो हुई थी 15 मार्च 1950 में। क्यों हुई थी? देश में नियोजन या फिर आयोजन करने के लिए, ठीक है। इसका कार्यालय कहाँ है? न्यू दिल्ली में। तो ये मैंने आपको फ़ोटो भी लगा के दिखा दिया, ठीक है, योजना भवन। अब ये योजना आयोग भाई संस्था कैसी संस्था है? ये गैर संवैधानिक संस्था है। गैर संवैधानिक संस्था मतलब होता है कि इस संस्था का संविधान में कोई उल्लेख नहीं है कि मतलब किसी अनुच्छेद में ये लिखा हो कि इसी अनुच्छेद में योजना भवन की स्थापना किया जाना चाहिए इस अनुच्छेद के अंतर्गत, तो ऐसा करके किसी अनुच्छेद में नहीं, नहीं लिखा हुआ है, लेकिन इनडायरेक्टली है। बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिसमें से ये निकल कर के आता है कि तो योजना आयोग की जो धारणा है वो संविधान से ही निकल कर आई है, ठीक है। तो इसीलिए इसको इंग्लिश में भी क्या कहते हैं, एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल और नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल। तो इंग्लिश ये स्पेलिंग थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, ठीक है, तो सुधार लीजिएगा या इसको काट देता हूँ, चलो ठीक है। एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल और या फिर नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो ये ये वर्ड्स आपको याद रखने हैं ना, ये वर्ड्स का यूज़ करके आपको आंसर लिखना है, नहीं तो फिर नंबर नहीं मिलेंगे। आर्थिक विकास से जुड़े विभिन्न मुद्दों पर भारत सरकार के लिए एक सलाहकारी निकाय है। आर्थिक मुद्दे होते हैं जितने भी, उस पर भारत को क्या करता है, सलाह देता है कि भाई इतना जो है आपको एग्रीकल्चर में आपको क्या है, ग्रोथ रेट जो है मेंटेन करना है, ठीक है। तो इसके लिए पंचवर्षीय योजना में कितना जो है किस तरह के रिसोर्सेज का यूज़ करना चाहिए, तो उससे रिलेटेड सारा सलाह जो है भारत सरकार को देता है। और कभी मतलब ऐसा है कि योजना आयोग जो है सलाहकारी संस्था है, तो अपनी सलाह जो है भारत सरकार को देता है कई मामलों में, आर्थिक मामलों में, और साथ ही साथ क्या करता है, सरकार भी कई मामलों में डायरेक्टली योजना आयोग से सलाह लेता है। तो दोनों एक एक दूसरे से सलाह लेते हैं, लेकिन योजना आयोग क्या है, एक सलाहकारी संस्था है, ठीक है। और योजना आयोग एक स्वायत्त संस्था है। तो जैसे मैंने पहले ही बताया था कि ये एक स्वायत्त है, इसमें भारत सरकार का डायरेक्टली जो है हस्तक्षेप नहीं होगा, यानी प्रत्यक्ष रूप से हस्तक्षेप नहीं होगा, क्योंकि इसका काम है प्लान बनाना है, है ना। तो प्लानिंग से रिलेटेड जितने भी हस्तक्षेप होंगे कि जैसे भाई सरकार क्या करेगी कि जैसे एग्रीकल्चर में हमको अगले पाँच वर्ष में क्या चाहिए, पाँच परसेंट ग्रोथ रेट चाहिए, तो ऐसा करके कुछ मैंडेटरी ना कर दे, है ना। तो ऐसा कोई भी ऐसा कोई भी हस्तक्षेप क्या होता है, सरकार नहीं करता है, ठीक है, योजना आयोग के योजना बनाने के दौरान, है ना। जिसका कार्य मुख्य मुद्दों पर सरकार के समक्ष विचार रखना है, मतलब मुख्य मुद्दों पर सरकार के समक्ष अपने विचार प्रस्तुत कर देती है, ठीक है। और इसमें गवर्नमेंट कोई भी डायरेक्ट इंटरवेंशन या फिर प्रत्यक्ष रूप से हस्तक्षेप नहीं करती है। अब है आर्थिक विकास के लिए एक विचारक मंडल होता है। तो planning commission में क्या होता है, एक विचारक मंडल यानी कि थिंक टैंक, जिनका काम ही है क्या कि तो ये लोग क्या है, चर्चा करते हैं कि किस तरह से जो है प्लान जो है होना चाहिए और इसमें क्या खामी है, क्या फ़ायदे हैं, ये सब के लिए कौन होता है वहाँ पर, एक विचार विचारक मंडल, ठीक है, थिंक टैंक कहते हैं इंग्लिश में। लोग होते हैं कुछ, उन लोग क्या करते हैं, चर्चा करते हैं पूरे प्लानिंग के बारे में, ठीक है। अब उसके बाद है इस योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है, तो प्रधानमंत्री होता है इसका अध्यक्ष। तो हमारे देश में जो भी प्रधानमंत्री बनेगा, ठीक है, वो पदेन रूप में क्या हो जाएगा, योजना आयोग का अध्यक्ष हो जाएगा, ठीक है। मतलब इसके लिए कोई अलग से ज्वाइनिंग वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, स्वमेव रूप से क्या हो जाएगा, अध्यक्ष हो जाएगा। और अध्यक्ष के साथ साथ योजना आयोग में और कौन होता है, उपाध्यक्ष भी होता है और सचिव भी होता है। और सचिव जो होता है ये आईएएस लोग होते हैं इसमें, ठीक है। उसके बाद है सबसे पहले जो अध्यक्ष कौन बने, तो भारत में जो सबसे पहला जो प्रधानमंत्री बना वो कौन बना, पंडित जवाहरलाल नेहरू बने, ठीक है। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ही कौन होंगे, सबसे पहले योजना आयोग के अध्यक्ष होंगे। और योजना आयोग के होने की देन जो है, योजना आयोग किसकी देन है, तो इसी व्यक्ति यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की देन है, ठीक है। तो ये पॉइंट्स बाय पॉइंट्स याद रखिएगा कि मतलब सिर्फ पॉइंट्स का यूज़ करिएगा, छोटा भी आप बना सकते हैं, जैसे कि इसको और इसको वर्ड मिला के जो है आप एक ही लाइन में लिख दिए, ठीक है, ऐसे करके आप छोटा कर सकते हैं, है ना। आगे देखते हैं, इसमें कैबिनेट मिनिस्टर्स जो होते हैं, छः केंद्रीय मंत्रिमंडल के सदस्य, इनके जो है पदेन सदस्य होते हैं, मतलब एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं, ठीक है। कौन? कैबिनेट मिनिस्टर्स छः। इन लोग को कोई अलग से ज्वाइनिंग वगैरह सदस्यता लेने की ज़रूरत नहीं है, ये लोग क्या हो जाते हैं, स्वयं ही सदस्य हो जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है, सरकार भी समय समय पर सामाजिक आर्थिक नीतियों में प्रस्तावित परिवर्तन के लिए आयोग से, यही मैंने बोला था कि सरकार जो है योजना आयोग से सलाह लेती है और योजना आयोग जो है अपनी सलाह सरकार को देती है, तो वही लिखा हुआ है इसमें। और ये योजना भवन है, ठीक है, दिल्ली में है ये। और इसमें सचिव और सलाहकार जो है कर्मचारी होते हैं, ठीक है। तो मैंने बताया सचिव आईएएस रैंक के होते हैं और सलाहकार जो भी थिंक टैंक होते हैं जितने भी, उन लोग भी लगभग लगभग आईएएस और अलग अलग स्ट्रीम से आते हैं। ऐसा नहीं कि सभी आईएएस जो आर्थिक क्षेत्र से होंगे कुछ लोग, ठीक है। तो ऐसे करके सलाहकारी सलाह जो देते हैं, सलाहकार जो है इस योजना आयोग के कर्मचारी कहलाते हैं, ठीक है। तो ये था योजना आयोग की विशेषताएं, है ना। आगे कार्य देखेंगे इसके। योजना आयोग के बारे में बोलेगा तो ये छः सात पॉइंट जो मैंने बताए हैं, ठीक है, ये और ये, तो इसको जो है आप लिख लीजिएगा, सही हो जाएगा। तो योजना आयोग के कार्य को देखने से पहले, क्योंकि योजना आयोग का जो कार्य है उस तो उसकी जो वर्डिंग्स हैं, है ना, उसकी वेबसाइट में लिखा है वो काफ़ी टफ है, है ना, कि मतलब ऐसे आपको दिखा देता हूँ दो मिनट के लिए। तो जैसे ये देखिए, तो ये बड़ा बड़ा सा लिखा हुआ है, ठीक है। तो उसको पहले एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझ लेते हैं, ठीक है। तो ये सात पॉइंट्स मैंने बनाए हैं, ठीक है, उसके अंडर में हम लोग समझ लेते हैं सबसे पहले, ताकि आपको लिखने में जो है आसानी हो जाए, ठीक है। ये देखिए काफ़ी लंबे लंबे हैं और as it is word by word लिखना है इसका आंसर, है ना। योजना आयोग के कार्य पूछा तो जो लिखा हुआ है, जो स्लाइड में मेरे लिखा हुआ है वही आपको लिखना है, उससे अलग आप इसको इजी करके लिखेंगे तो आपके नंबर कम हो जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले थोड़ा इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझ लेते हैं। तो मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ टूर का, ठीक है, कि जैसे आप लोग पाँच छः लड़के क्या करेंगे कि तो जैसे आप पाँच छः लड़के हैं, ठीक है, आपको कहीं टूर पे जाना है, वो भी बाइक पे, ठीक है। तो ये फ़ोटो भी मैंने बाइक वाला ही लगाया हुआ है, ठीक है। तो अब समझ लेते हैं कि कैसे आप टूर का प्लान करते हैं, तो उसी उसी को रिलेट कर दूंगा मैं प्लानिंग से, ठीक है। तो जैसे आपको कहीं घूमने जाना है, है ना, तो आप क्या करेंगे, दो चार लोग दोस्त मिल जाएंगे, तो जैसे ये चार बाइक है, ठीक है। तो आप लोग क्या करेंगे, पहले प्लान बनाएंगे, ठीक है, कि उस प्लान में क्या होगा, कौन कौन लोग जाएगा, ठीक है, ये तय करेंगे ना आप लोग। उसके बाद कितने रुपए लगेंगे, ठीक है, यही तय करेंगे आप लोग। उसके बाद क्या होगा, कौन कितने कितने रुपए देगा, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे कि कहाँ कहाँ जाना है, और उसके बाद वहाँ जाने के लिए क्या क्या चीज़ें लगेंगी, जैसे बाइक लगेगा और जो भी सामान है, ठीक है, वो सब क्या क्या लगेंगे, तो यही सब आप तय करेंगे सबसे पहले, ठीक है। तो ये क्या हो गया, आकलन।
कि आप टूर में जाने से पहले सभी चीज़ों का आकलन कर ले रहे हैं कि कौन-कौन जाएगा, कितनी कितनी सारी चीज़ें लगेंगी, कितने पैसे लगेंगे और कहाँ जाना है, ठीक है। ये ये सभी चीज़ें जब आप तय कर लेंगे तो क्या होगा, तो एक पूरा आप एक प्लान बनाएंगे, ठीक है, कि कहाँ कहाँ पे जाना है, ठीक है, कितने रुपए खर्च करना है, रूट क्या होगा हमारे जाने का, ठीक है। तो ये सारा चीज़ जो है आप एक पूरा प्लान कर लेंगे, ठीक है, कि कहाँ जाना है वगैरह सभी चीज़ें, कितने रुपए खर्च करने हैं, ठीक है, ये सारा चीज़ रूट वगैरह। फिर क्या होगा, आप एक प्राथमिकता तय करेंगे, ठीक है, कि जैसे आप आपको जो है पांच जगह घूमने जाना है, ठीक है, बाइक में जाना है आपको, तो आप लोग चरणबद्ध तरीके से जाएंगे। क्या करेंगे, प्राथमिकता तय कर लेंगे कि सबसे पहले कहाँ जाना है हमको, तो यहाँ जाना है जैसे मान के चलिए, ठीक है, उसके बाद यहाँ जाना है, उसके बाद यहाँ जाना है। तो ये क्या हो गया, प्राथमिकता तय हो गया। फिर आपको वापस आ जाना है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ जाना है, यहाँ जाके हमको क्या करना है, ब्रेकफास्ट करना है, फिर यहाँ जाके हमको क्या लंच करना है, फिर यहाँ जाके डिनर करना है। तो ऐसा है क्या होगा, प्राथमिकताबद्ध हो जाएगा कि पहले यहाँ जाना है तो ये हमारी पहली प्राथमिकता है, फिर दूसरी प्राथमिकता यहाँ है, तीसरी यहाँ, चौथी यहाँ, ऐसा करके, ठीक है। तो प्राथमिकता आप तय कर लेंगे। अब जैसे ही यह सारा ये तीनों चीज़ आपका कंप्लीट हो गया, ठीक है, कि सभी चीज़ों का आकलन भी हो गया, ठीक है, प्लान भी बन गया कि भाई जाना है, कितने लोग जा रहे हैं, कितने पैसे वगैरह सब कहाँ कहाँ जाएंगे, रूट भी तय हो गया, सबसे पहले कहाँ जाएंगे, ठीक है। जैसे ये प्लान बन जाएगा, उनमें से जैसे आप पांच लोग हैं, ठीक है, तो पांच लोग में एक व्यक्ति ऐसा होगा जो ये क्या बोलेगा कि नहीं यार अभी नहीं चलता है, ठीक है, या अगले ठंडी में चलेंगे, या अभी मैं नहीं जाऊंगा, मेरे पास पैसे नहीं है, ठीक है। तो एक एक व्यक्ति होगा जो नकारात्मक सोचेगा, ठीक है, बोलेगा कि भाई मेरे से नहीं हो पाएगा ऐसा, ठीक है। आपका जो ग्रुप है वो चाहता है कि उस व्यक्ति को भी ले जाएं, तो क्या करेंगे आप, उस व्यक्ति को मनाएंगे, ठीक है ना। तो इस नकारात्मक फैक्टर को क्या करेंगे आप, पॉजिटिव फैक्टर में चेंज करेंगे, यानी कि आपको आप लोग क्या करेंगे, उस व्यक्ति को ले जाने के लिए मनाएंगे, ठीक है। तो यही हो गया, नकारा नकारात्मक फैक्टर को आप लोगों को दूर करना है, ठीक है। तो ये हो गया। अब बाइक्स वगैरह सभी चीज़ें कैलकुलेट हो गई, ठीक है। अब मशीनरी की बात आती है। मशीनरी मतलब होता है कि कि भाई पता चल गया कि पाँच लोग छः लोग जा रहे हैं, ठीक है, तो छः लोग जाएंगे तो कितनी बाइक्स चाहिए होगी, छः तीन चाहिए होगी एटलीस्ट, यदि दो दो जाएंगे, ठीक है। तो क्या करेंगे, जैसे आपके पास सिर्फ दो ही बाइक है तो क्या करेंगे, तीसरा बाइक भी अरेंज करेंगे ताकि छः लोग जा पाएँ, है ना। तो यही है वो मशीनरी को अरेंज करना ताकि सभी लोग जो है अच्छे से प्लान कर, अच्छे से जो है जा पाएँ। दो बाइक था तो अब एक तीसरा ले आए तो छः लोग जो है जा पा रहे हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया, बाइक भी हो गया, है ना। तो अब बारी आती है मूल्यांकन, ठीक है। तो अब ये बाइक का भी जुगाड़ हो गया, ठीक है। अब क्या होगा, अब लास्ट में आप लोग क्या करेंगे कि पूरे प्लान का रिव्यू करेंगे, ठीक है, कि भाई कहीं कोई चीज़ छूट तो नहीं रहा है, सभी चीज़ें व्यवस्थित है कि नहीं, पैसे पर्याप्त हैं कि नहीं, ठीक है, बाइक्स पर्याप्त है कि नहीं, सारे लोग अवेलेबल हैं कि नहीं, सभी चीज़ें जो है जाने से पहले क्या करेंगे, पूरे प्लान का एक मूल्यांकन करेंगे, ठीक है। उसके बाद निकल जाएंगे टूर के लिए, ठीक है।
अब निकल भी गए हैं तो पहले जैसे आपने पहले स्टॉपेज पे पहुंच गए, ठीक है, कि मतलब पहली जगह में आप घूम लिए, ठीक है, नाश्ता वगैरह जो भी करना था कर लिए, ठीक है। फिर क्या होगा, मूल्यांकन करेंगे कि हमारे बाइक का टावर टायर वगैरह में हवा है तो नहीं, पंचर पेट्रोल वगैरह सारा चीज़ें जो है, ठीक है, यहाँ तक का सफ़र कैसा था, अच्छा था, तो सभी चीज़ों का मूल्यांकन हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। जब मूल्यांकन हो गया उसके बाद क्या होगा, सबसे अंत में कोई ना कोई एक व्यक्ति ऐसा होगा जो ये सुझाव देगा कि बोलेगा यार इतनी दूर तो आ गए हैं, एक जगह कहीं और चले जाते हैं, ठीक है। तो यदि वो जगह आपसे नज़दीक होगा तो आप ज़रूर जाएंगे, ठीक है, लेकिन यदि वो दूर होगा और यदि आप जाने के उसमें नहीं होंगे स्थिति में तो आप नहीं जाएंगे, ठीक है। यानी कि पॉजिटिव सुझाव भी होगा, यानी कि तार्किक सुझाव भी हो सकता है उसका, और अतार्किक भी, कि भाई चले गए, जहाँ पहुँच गए, जहाँ से वापस आना था, उसके बाद किसी व्यक्ति ने बोला कि सौ किलोमीटर और चलना है भाई, ठीक है, तो आप लोगों को ऐसा लगे कि यार सौ किलोमीटर अब और नहीं जाया जा सकता, ठीक है, तो क्या करेंगे। और यदि उसका दूसरा सुझाव होता है ये पाँच दस किलोमीटर के अंदर का, तो आप लोग चले जाएंगे घूमने, क्योंकि पास है, ये तार्किक सुझाव है, ठीक है। ये पूरा मैंने आपको पॉइंट्स बताए हैं ताकि याद रखने के लिए और एग्जाम्पल के माध्यम से, ठीक है। तो अब देख लेते हैं योजना आयोग के कार्य। लिखना हालांकि वही है, ये मैंने समझाने के हिसाब से आपको बताया है, ठीक है। तो अब देखते हैं योजना आयोग के कार्य। तो योजना आयोग जो भी कार्य करेगा वो किसके सानिध्य में करेगा या किसके निर्देश में करेगा, वो होगा राष्ट्रीय विकास परिषद के निर्देशन में, ठीक है। तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी आया था, मैंने आपको पिछले वीडियो में बोला है, इसके बारे में आपको लिखना है कमेंट सेक्शन में, तो आपको इसके बारे में बताना है, ठीक है। और इसको आगे जो है पॉलिटी के सेक्शन में भी और मैं आपको थोड़ा सा अच्छे से बता दूंगा, ठीक है। तो योजना आयोग का जितना भी कार्य है किसके निर्देशन में होता है, राष्ट्रीय विकास परिषद के निर्देशन में, ठीक है। तो योजना आयोग क्या करता है, पंचवर्षीय योजना एवं वार्षिक योजना बनाता है, ठीक है। और इस योजना को बनाते समय तथा क्रियान्वयन के समय केंद्र और राज्य सरकार दोनों से चर्चा करता है, ठीक है। कौन? योजना आयोग। यानी कि योजना आयोग जब कोई प्लान बना रहा है, ठीक है, तो प्लान बनाने से पहले किसके निर्देशन में प्लान बनाएगा, तो राष्ट्रीय विकास परिषद के निर्देशन में प्लान बनाएगा। और जब प्लान बनाता रहेगा तब क्या होगा, किससे किससे परामर्श लेगा, केंद्र सरकार और राज्य सरकार, ठीक है। तो एक क्वेश्चन आता है इसमें से निकल के आता है हमेशा, वो है कि योजना बनाते समय कौन-कौन से विभाग या संस्था जो है योजना के कार्य में भाग लेता है, ठीक है। तो केंद्र सरकार, राज्य सरकार दिया रहेगा, ठीक है, योजना आयोग भी दिया रहेगा, राष्ट्रीय विकास परिषद जो है ये भी दिया रहेगा, ठीक है। तो यदि पूछा कि कौन सा संस्था भाग नहीं लेता है तो ये मत लगा दीजिएगा राष्ट्रीय विकास परिषद, ठीक है, क्योंकि ये भी लेता है, इसके निर्देशन में ही सारा काम होता है। तो अब योजना आयोग को सौंपे गए कार्य देख लेते हैं। पहला नंबर है देश के भौतिक, पूंजीगत तथा मानव संसाधनों का आकलन करना, आकलन करता है। तो जैसे मैंने बताया कि आप लोग जाने से पहले क्या करते हैं, आकलन कर लेते हैं सभी चीज़ों का। भौतिक, पूंजीगत और मानव संसाधनों का आकलन, जिसमें तकनीकी कर्मचारी भी शामिल है, ठीक है, तथा उन संसाधनों की वृद्धि की संभावनाओं की जांच करता है जो देश की आवश्यकताओं की तुलना में कम है, ठीक है।
तो मैंने वही बताया था आपको, संसाधनों का सारा कैलकुलेट कर लेते हैं और कोई दोस्त जाना चाहता है तो उसको भी शामिल कर लेते हैं, ठीक है, यदि वो नहीं जाना चाहता है तो, ठीक है। तो ये वही लाइन लिखा हुआ है, एज इट इज़ आपको लाइन लिखना है, इसको चेंज नहीं करना है, ठीक है, नंबर नहीं मिलेंगे नहीं तो। उसके बाद दूसरा है कि देश के संसाधनों के अधिक प्रभावी तथा संतुलित उपयोग की योजना को क्या करता है, सूत्रबद्ध करता है। इसमें क्या प्लान बना लेते हैं एग्जैक्टली, ठीक है। देश के संसाधनों के अधिक प्रभावी संतुलित उपयोग की योजना को सूत्रबद्ध करता है, इसमें क्या प्लान बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद प्राथमिकताओं के निर्धारण के अनुसार उन चरणों को परिभाषित करता है जिनमें योजनाओं को कार्यान्वित किया जाएगा, ठीक है, तथा प्रत्येक चरण को पूरा करने के लिए संसाधनों के आवंटन को प्रस्तावित करता है, ठीक है। तो एग्जाम्पल में मैंने आपको क्या बताया था कि प्राथमिकता तय कर लेते हैं कि कौन से रूट से जाना है, कहाँ कहाँ सबसे पहले जाना है, ठीक है। तो वही चीज़ वही लिखा है यहाँ पे, प्राथमिकताओं का निर्धारण कर लेते हैं और चरणों को, प्रत्येक चरणों को परिभाषित भी करते हैं और योजनाओं को कार्यान्वित करते हैं, ठीक है। ये वही लाइन लिखा हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट है, उन कारकों को सूचित करता है जिनकी प्रवृत्ति आर्थिक विकास को घटाने की है। वर्ड्स बाय वर्ड्स एकदम से पढ़िएगा, ठीक है, समझ में नहीं आएगा तो। तथा उन परिस्थितियों को निर्धारित करता है जो वर्तमान सामाजिक तथा आर्थिक के संदर्भ में योजना के सफल कार्यान्वयन के लिए आवश्यक है। तो ठीक है, मैंने इसमें क्या बताया था आपको, ये बताया था कि कोई बंदा ऐसा होगा जो ना नुकुर करता रहेगा, ठीक है, टूर में जाने के लिए, तो उसको जो है पॉजिटिव में चेंज करना रहता है, यानी कि उसको जो है मनाना रहता है उसको ले जाने के लिए। तो इसमें वही लिखा है कि उन फैक्टर्स को आइडेंटिफाई करते हैं जिसमें जो आर्थिक विकास को घटाने के लिए कार्य करते हैं, ठीक है, और उस, उसको जो है सही कर देते हैं, ठीक है। तो ये वही लिखा हुआ है। उसके बाद पांचवा नंबर है, योजना के प्रत्येक चरण में सभी पहलुओं के कार्यान्वयन को सुनिश्चित करने हेतु आवश्यक मशीनरी की प्रकृति को निर्धारित करते हैं, ठीक है। तो ये वही है कि जो भी मशीनरी चाहिए, तो मैंने बताया था कि जैसे छः लोग को जाना है तो अपने पास दो बाइक है, तो क्या होगा, एक बाइक और अरेंज करेंगे, ठीक है, ताकि छठवां बंदा भी जा पाए, है ना। तो ये वही लिखा हुआ है, योजना के प्रत्येक चरण में सभी पहलुओं के कार्यान्वयन को सुनिश्चित करने हेतु आवश्यक मशीनरी की प्रकृति को निर्धारित करता है, ठीक है। उसके बाद सिक्स नंबर है, योजना के प्रत्येक चरण के कार्यान्वयन में हुई प्रगति का समय समय पर मूल्यांकन तथा प्रत्येक मूल्यांकन द्वारा किए गए दिए गए आवश्यक सुझाव के तर्ज पर नीति उपायों के बीच सामंजस्य स्थापित करते हैं, ठीक है। तो इसमें यह लिखा हुआ है कि मूल्यांकन करते हैं प्रत्येक चरण में, कि जैसे पहले डेस्टिनेशन में पहुंच गए, ठीक है, तो क्या देखते हैं हम लोग, सारे गाड़ियों का टायर चेक कर लेते हैं, पेट्रोल चेक कर लेते हैं, सभी सही सलामत पहुंच गए हैं या नहीं, सारा चीज़ चेक कर लेते हैं। तो ये वही मूल्यांकन है, प्रत्येक चरण में मूल्यांकन करते हैं, ठीक है, यानी कि दूसरे डेस्टिनेशन में जाने से पहले का मूल्यांकन वही है। ऐसे मूल्यांकन द्वारा किए गए आवश्यक सुझावों के तर्ज पर नीति और उपायों के बीच सामंजस्य। तो कई लोग क्या होगा, पहले डेस्टिनेशन पहुंचने के बाद और भी सुझाव देंगे कि अरे यार यहाँ पे जाने का तो कोई और भी रास्ता है, ठीक है, तो उस रास्ते से चलते हैं, जल्दी से वहाँ पहुँच जाएंगे। तो वही है, ये सुझाव है, ठीक है, सुझाव और उपायों के बीच सामंजस्य स्थापित करते हैं, ठीक है।
उसके बाद सातवां और आखिरी है, ऐसे अंतरिम तथा अनुषांगिक सुझाव जो दिए गए संदर्भ में तार्किक हों तथा जिनका उपयोग भविष्य में किया जा सके। यानी कि कोई बंदा जो है सुझाव देगा, है ना, क्या सुझाव देगा कि भाई सौ किलोमीटर पा सौ किलोमीटर और जाएंगे तो यहाँ पे एक जगह और है जहाँ पे हम घूम के आ सकते हैं। तो ये तो अतार्किक है ना, सबसे आखिरी में जब हमको घर जाना है तब ये सुझाव दे रहा है सौ किलोमीटर और चलना है, तो ये पॉसिबल नहीं है। लेकिन यदि वहीं ये क्या करेगा, कोई पाँच किलोमीटर का सुझाव देगा कि भाई पाँच किलोमीटर और चलते हैं तो वहाँ घूम लेंगे, ठीक है, तो ये सुझाव थोड़ा पॉसिबल है, ठीक है, तो ये सुझाव जो है इसको मानने लायक है, है ना। तो इसका भविष्य में में भी हो सकता है कि उसका उपयोग किया जाए या उसी समय क्रियान्वयन किया जाए, ठीक है। तो ये वही लिखा हुआ है। तो ये था पूरा कार्य, इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझ लिए हम लोग, ठीक है। और इस लाइन को तो भाई लाइन बाय लाइन ही लिखना है, ठीक है, इसका कोई अल्टरनेट नहीं है। लाइंस को याद करने के लिए पॉइंट्स मैंने यहाँ यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है, इससे आपको याद हो जाएगा। थोड़ा सा सरल कर लीजिएगा अपने हिसाब से, लेकिन ऐसा मत करिएगा कि पूरे जो है ये, क्योंकि ये ऑफिशियल वो होते हैं, लाइंस होते हैं, ठीक है, इसलिए कह रहा हूँ। उसके बाद भारत में नियोजन की विशेषताएं, ठीक है, तो अब देख लेते हैं, तो शॉर्ट एक मिनट का काम है कि योजना आयोग कैसे कैसे प्लान बना लेता है, ये थोड़ा सा मालूम होना चाहिए। planning commission क्या करता है, पहले तो संसाधनों का आकलन कर लेता है, जैसे कि हमने पहले ही देखा, ठीक है, आकलन कर लेगा। उसके बाद क्या करेगा, रिपोर्ट किसको भेज देगा, स्टेट स्टेट्स जो होते हैं जितने, ठीक है, उसको भेज देगा। तो स्टेट्स क्या करेंगे कि हाँ भाई चलो ठीक है, सही आकलन है। फिर क्या कर देगा, planning commission के पास सारा रिपोर्ट जो है भेज देंगे, हाँ भाई आपका आकलन जो है सही है। फिर क्या करेगा, उस रिपोर्ट को यहाँ भेज देगा, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल यानी कि राष्ट्रीय विकास परिषद के पास भेज देगा, ठीक है। तो ये क्या करेगा, संसाधनों का आकलन सही है तो ये चेक करेगा, ठीक है, तो इसको लगेगा कि हाँ सही है, लग भी रहा है सही है और एस्टिमेशन जो है सही है, ठीक है। तो क्या करेगा, एक बार जो है इसके एस्टिमेशन को कहाँ भेज देगा ये एनडीसी, सारे राज्यों के पास फिर से भेज देगा, ठीक है। और क्या बोलेगा कि भाई ये एस्टिमेशन चलो ठीक है कंफर्म है, अब इसी एस्टिमेशन यानी कि आकलन के आधार पर आपको क्या बनाना है, प्लान्स बनाना है, ठीक है। अब ये इनके पास इसलिए भेजता है ताकि राज्य के खुद के योजना आयोग होते हैं, ठीक है, वो भी प्लान बनाए और जो देश का जो यानी कि जो योजना आयोग है राष्ट्रीय स्तर की, उसका जो प्लान है, तो ये क्या है, एकीकृत रूप में काम कर सकें। इसीलिए क्या करता है, वो सारा रिपोर्ट्स और आकलन को जो है स्टेट्स के पास भेज देता है ताकि वहाँ के योजना आयोग जो है अपने अपने हिसाब से योजना बनाएं, ठीक है। फिर वो जो सभी योजना है वो सारे राज्य किन को भेज देते हैं, योजना आयोग को भेज देते हैं, ठीक है, कि भाई ये हमारे राज्य की योजनाएं हैं, ठीक है, इसको भी जो है इंटीग्रेट करना है देश के स्तर की योजना के साथ, ठीक है। तो ये फिर जो है planning commission क्या करेगा, फिर इसको इंटीग्रेट करके ड्राफ्ट जो है जारी कर देगा कि भाई हो गया, मतलब ये कंफर्म हो गया, ठीक है, इंटीग्रेट करके एक प्लान बना लिया। अब उस प्लान को कहाँ भेज देगा, कैबिनेट मिनिस्टर्स के पास, ठीक है, फिर वहाँ से अप्रूव हो जाएगा, उसके बाद फिर पंचवर्षीय योजना जो है काम करने लगेगा, ठीक है। तो ये था शॉर्ट में फटाफट से समझ गए, ये नहीं आएगा, ठीक है, लेकिन आपको ऐसे ही जनरल नॉलेज के लिए बता दिया हूँ।
तो योजना आयोग के कार्यों में ये भी तीन है, ठीक है। तो ये भी इसको यदि आप लिखना चाहें तो लिख लीजिएगा, नहीं लिखेंगे तो भी सात पॉइंट जो है बहुत काफ़ी है, ठीक है। तो अब देख लेते हैं अब तक योजना आयोग ने क्या किया है, ठीक है। तो योजना आयोग ने अभी तक बारह पंचवर्षीय योजनाओं का निर्माण किया है, ठीक है। तो जिसकी शुरुआत कब से हुई, उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर अभी दो हज़ार सत्रह चल रहा तब तक क्या किया है, बारह पंचवर्षीय योजना का निर्माण अब तक कर चुका है। तो उन सभी को एक एक करके देखेंगे, ठीक है, लाइन से देखते हैं। तो इंग्लिश वालों के लिए है भाई योजना आयोग के कार्य, ठीक है। तो इंग्लिश में है, यदि आप नोट करना चाहें तो नोट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद यह है लिस्ट, ठीक है, पंचवर्षीय योजनाओं की सूची टोटल जो है बारह है, है ना, बारह योजनाओं की सूची है। पहला पंचवर्षीय योजना है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा जो भी है, ठीक है। इसमें से हमको सब नहीं पढ़ना है क्योंकि सब काम का नहीं है और इससे सब सभी से क्वेश्चन आते भी नहीं है, ठीक है। तो क्वेश्चन आता है पहले से, दूसरे से, पांचवे से, ये रोलिंग प्लान से, ठीक है। और उसके बाद सीधा उसके बाद हम लोग Economics Reform में जाएंगे, यानी कि यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है, ये आसपास में, ठीक है। उसके बाद सबसे अंत में पढ़ेंगे ये, क्योंकि ये सिलेबस में है आपके, तो इसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और ये बाकी प्रीलिम्स के लिए है, ठीक है, ये मेंस के लिए है, ये मेंस के लिए है, ये मेंस के लिए है, बाकी प्रीलिम्स के लिए है, ठीक है। एक एक करके देखते हैं कि सबसे पहला जो पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक, उसमें क्या क्या था। तो पहली जो पंचवर्षीय योजना है उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक था, ठीक है। तो ये जो पूरा योजना था वो कौन से मॉडल पे बेस्ड था, ये हैराड डोमर मॉडल, ठीक है, ये हैराड डोमार मॉडल, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ठीक है, नाम डायरेक्टली पूछ देता है, ठीक है। तो इस योजना में जो प्राथमिकताएं तय की गई थी, तो सबसे ज़्यादा प्राथमिकता जो है वो कृषि क्षेत्र को दी गई थी, ठीक है। कृषि क्षेत्र मतलब प्राथमिक क्षेत्र, ठीक है, प्राथमिकता जो है कृषि क्षेत्र को ज़्यादा दी गई थी। तो क्वेश्चन हमेशा दो टाइप से पूछता है यहाँ पे। पहला तो है जो है पहली पंचवर्षीय योजना कौन से मॉडल पे बेस्ड थी, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन जो है पहली पंचवर्षीय योजना में किसको प्राथमिकता दी, कौन से क्षेत्र को प्राथमिकता जो है दी गई थी, ठीक है। तो आपको क्या लगाना, प्राथमिक क्षेत्र दिया होगा तो प्राथमिक क्षेत्र, या तो फिर कृषि क्षेत्र। तो ये उसी के प्राथमिक क्षेत्र के चीज़ें हैं, कृषि, सिंचाई, बिजली, ठीक है। तो इस समय प्राथमिक क्षेत्र को क्यों जो है ज़्यादा तवज्जो दी गई है, प्राथमिकता तय की गई, तो भारत जो है नया नया आज़ाद हुआ था, ठीक है। तो उस समय खाद्यान्न संकट की बहुत समस्या थी और महंगाई, ठीक है, क्योंकि प्रोडक्शन तो था नहीं, अकाल वगैरह इतना सारा पड़ गया था, बहुत सारे लोग, और उसी समय आज़ादी की लड़ाई वगैरह लड़े थे, है ना। देश का शुरुआती स्तर था ये, ठीक है, इकोनॉमी सही नहीं था, यानी कि अर्थव्यवस्था जो शुरुआत में था, इसीलिए भारत सरकार ये चाहती थी कि जो है पहले खाद्यान्न के स्तर पर हम अपने आप को सशक्त कर लें, ठीक है। तो इसीलिए कृषि क्षेत्र को बढ़ावा देकर हम भोजन की समस्या को दूर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए क्या शुरुआत की इन लोगों ने सबसे पहले, वह है बहुउद्देशीय घाटी परियोजनाओं की शुरुआत की गई।
बहुउद्देशीय घाटी परियोजनाएं मतलब होता है कि एक नदी है, ठीक है, तो नदी में डैम बनाया है, ठीक है। डैम क्यों बनाया, मतलब डैम मल्टीपर्पज़ है, ठीक है। इससे बिजली भी उत्पादन करना है, सिंचाई करना है, बिजली करना है, पीने का पानी, ठीक है, और नहरें वादी सिंचाई के लिए, ठीक है। तो इसीलिए इसको कहते हैं बहुउद्देशीय घाटी परियोजना। बहुत सारे उद्देश्यों की पूर्ति के लिए नदी घाटी परियोजनाएं कहते हैं इसको, ठीक है। नदी में बांध बनाकर बिजली, ठीक है, सिंचाई, पीने का पानी वगैरह व्यवस्था करना, ठीक है। तो यहाँ जैसे लिखा हुआ है इस। और उसी समय क्या किया गया था, पहली जब पंचवर्षीय योजना शुरू की गई थी तो भाखड़ा नांगल डैम की जो है स्थापना जो है शुरू की गई थी, ठीक है। कौन सी नदी में? सतलज नदी में। तो इसको यही याद कर लो कि भाखड़ा नांगल नांगल डैम जो है वो कहाँ है, तो सतलज सतलज नदी में है। कहाँ? हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। कौन सी नदी में? सतलज नदी में और हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। यही याद रख लो इस चीज़ को। उसके बाद दूसरी पंचवर्षीय योजना देखते हैं उन्नीस सौ छप्पन से लेकर नाइनटीन सिक्सटी वन तक, ठीक है। तो दूसरी जो पंचवर्षीय योजना है, ये गलत लिखा गया है यहाँ पे, ठीक है। तो दूसरी जो पंचवर्षीय योजना है वो इस मॉडल पे बेस्ड थी, ठीक है, महालनोबिस मॉडल, ठीक है। इसमें क्या था कि द्वितीय क्षेत्र के विकास पर फोकस था ये। इसके पहले की योजना जो है प्राथमिक क्षेत्र पे फोकस थी, ठीक है। तो सिर्फ कृषि करने से तो किसी देश की अर्थव्यवस्था आगे बढ़ेगी नहीं, ठीक है, क्योंकि जिस देश में कृषि का जीडीपी में ज़्यादा योगदान होता है वो कौन सा देश कहलाता है, वो है अल्पविकसित देश कहलाता है, ठीक है। तो देश में उत्पादन को तीव्र गति से बढ़ाने के लिए क्या किया गया, औद्योगिकरण करने की शुरुआत की गई, ठीक है, ताकि तीव्र गति से जो है विकास हो सके। क्योंकि खाना के अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जैसे यातायात, रेलवे का और विस्तार करना है, ठीक है। तो ऐसी सभी चीज़ों को क्या करना है और तेज़ी से आगे बढ़ाने के लिए तीव्र औद्योगिकरण की आवश्यकता थी, ठीक है। तो इसलिए द्वितीय क्षेत्र को जो है ज़्यादा प्राथमिकता दी गई। इसीलिए क्या किया गया, उद्योगों की स्थापना की गई, है ना। तो इसी समय है बहुत सारे उद्योग जो है चालू हुए थे। तो ये देखिए, उत्पादन के स्तर पर निर्भरता, आत्मनिर्भरता, रोजगार लोगों को देना और उत्पादन बढ़ाना, ठीक है। तो इसी समय क्या किया गया था, उद्योगों की स्थापना के लिए सबसे पहली बार उन्नीस सौ छप्पन में भारत की पहली औद्योगिक नीति बनाई गई, ठीक है। औद्योगिक नीति इसलिए बनाई गई ताकि उद्योगों का विस्तार किया जा सके। और कई सारे पन बिजली परियोजनाएं शुरू की गई, स्टील प्लांट्स खोले गए। तो ये भिलाई स्टील प्लांट, दुर्गापुर, राउरकेला, ठीक है, ये सारे स्टील प्लांट्स वगैरह कब बने, तो ये बने दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान, ठीक है। कौन से देशों ने इसमें हेल्प किया, सोवियत संघ यानी कि रूस, जर्मनी और यूके की मदद से, ठीक है। तो ये तीन कंट्रीज थी जिन्होंने मदद किया था स्टील प्लांट्स वगैरह लगाने में, ठीक है। तो इसी समय जो है पीएसयू यानी कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग या फिर सार्वजनिक उद्यम कहते हैं जिसको, उसकी शुरुआत हो गई थी, ठीक है। तो ये था दूसरा पंचवर्षीय योजना। अब आगे चलते हैं तीसरी पंचवर्षीय योजना। तो तीसरी पंचवर्षीय योजना की शुरुआत जो है 1961 से लेकर 66 तक थी। तो इसमें क्या किया गया, प्राथमिक और द्वितीय दोनों क्षेत्रों को जो है प्राथमिकता दी गई थी, ठीक है।
दोनों क्षेत्र को जो है बराबर प्राथमिकता दी गई। इसमें कृषि और उद्योग दोनों को एक साथ विस्तार करना था, है ना। और इसी समय क्या चल रहा था, भारत और पाकिस्तान का युद्ध और भारत और चीन का युद्ध चल रहा था, ठीक है। और मुद्रा स्फीति इस समय महंगाई बढ़ गई थी, उत्पादन प्रभावित हो रहा था। क्यों? क्योंकि जो है देश में युद्ध हो रहा था तो भाई उत्पादन तो प्रभावित हो गई, आत्मनिर्भरता, रोजगार, ठीक है, तो ऐसी समस्याएं जो है उस समय उत्पन्न हो गई थी। तो इसीलिए इसके बाद के जो प्लान है, इसके बाद का यानी कि 66 के बाद का प्लान पंचवर्षीय योजना को रोक दिया गया था, है ना। लेकिन इस पंचवर्षीय योजना में और कुछ कुछ अच्छी का, अच्छे काम हुए हैं ना, जैसा कि हरित क्रांति यानी कि ग्रीन रिवोल्यूशन की शुरुआत हो गई थी। कौन कौन से राज्यों में? पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश। तो ये क्यों हो गई थी कि भाई इधर भाखड़ा नांगल डैम वगैरह बन गए थे, ठीक है, सिंचाई वगैरह की अच्छी सुविधाएं जो है शुरू हो गई थी, तो इसीलिए हरित क्रांति इन सब क्षेत्रों में शुरू की गई ताकि खाद्यान्न की समस्या को जल्द से जल्द दूर किया जा सके। क्योंकि तब तक क्या कर रहे थे हम लोग, अमेरिका से अनाज जो है हम लोग आयात कर रहे थे, और उस अनाज को आयात करने के लिए एक प्लान का नाम दिया गया था जिसको कहते हैं पी एल फोर एट्टी, ठीक है। तो पी एल फोर एट्टी एक योजना या कार्यक्रम कहें जिसको, जिसके अंतर्गत हम अमेरिका से अनाजों को आयात कर रहे थे, ठीक है। और हरित क्रांति के जन्मदाता किसको कहते हैं भाई, तो उनका नाम है स्वामीनाथन, एम एस स्वामीनाथन, ठीक है। इन्होंने क्या किया था कि जो उन्नत संकरित बीज होते हैं, ठीक है, तो उनको लेकर आए थे और उसके बाद फिर ग्रीन रेवोल्यूशन की शुरुआत हुई थी, ठीक है। तो ये भाखड़ा नांगल डैम मैंने फिर से एक बार आपको याद कराने के लिए बता दिया है, ठीक है। तो हरित क्रांति की शुरुआत हो गई थी इस समय, और हरित क्रांति के जन्मदाता कौन थे, स्वामीनाथन, ठीक है। तो ये थोड़ा सा याद रखिएगा, ये प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो उसके बाद आगे चलते हैं तीसरा वर्ष का योजना विराम और चौथी योजना, ठीक है। तो जब तीसरा योजना की शुरुआत करना था हमको, यानी कि 66 के बाद, ठीक है, तो सिक्स, 61 से 65 के बीच में क्या हो गया था, यानी कि इसके पहले पंचवर्षीय योजना में चीन से भाई हमारा युद्ध हुआ, पाकिस्तान से युद्ध हुआ, तो दो बड़े बड़े युद्ध हो गए, ठीक है। तो क्या हुआ, उत्पादन जो है वो कम हो गया था, है ना, और खाद्यान्न समस्याएं बढ़ गई थी, तो इसलिए पंचवर्षीय योजना को कुछ समय के लिए रोक दिया गया। कितने समय के लिए, 3 वर्ष के लिए लगभग, ठीक है। तो यहाँ लिखा हुआ है चीन ने युद्ध में हारने के बाद भारत की वित्तीय स्थिति ठीक नहीं थी, इसलिए पंचवर्षीय योजना के निर्माण को 3 वर्ष के लिए स्थगित कर दिया गया, ठीक है। और इसी अंतराल को क्या कहते हैं, योजना विराम या फिर योजना अवकाश कहते हैं। तो अब इससे क्वेश्चन कैसे पूछ-, पूछता है कि योजना विराम या फिर योजना अवकाश कौन से पंचवर्षीय योजना के बाद हुआ, तो आपको क्या याद रखना है, तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद, ठीक है, तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद। तो अब बात कर लेते हैं चौथी पंचवर्षीय योजना। तो चौथी पंचवर्षीय योजना में कुछ नहीं है, ठीक है, ये जो लिखा हुआ है लाइन यही है, ये लाइन जो है सभी में कॉमन रहते हैं, इसको याद वाद करने की जरूरत नहीं है। पहला पंचवर्षीय योजना, दूसरा पंचवर्षीय योजना, योजना अवकाश याद कर लिए, ठीक है, तीसरी पंचवर्षीय योजना और योजना विराम, ठीक है। उसके बाद चलते पांचवी, तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
क्योंकि यहाँ की योजना में थोड़ा सा अलग चीज़ें शुरू हुई, वो है एक चीज़ सिर्फ। तो पांचवी पंचवर्षीय योजना का जो टाइम है वो है 1974 से 1979 तक, ठीक है, जिसमें क्या नारा दिया गया था, गरीबी उन्मूलन। पहली बार इस वर्ड को शामिल किया गया था पंचवर्षीय योजना में। कौन सी पंचवर्षीय योजना में? पांचवी पंचवर्षीय योजना में। उसके बाद दूसरा एक नया चीज़ था आयात प्रतिस्थापन, कि मतलब इम्पोर्ट जो है उसको कम करना है, आयात को कम करना है और हमारे ही उत्पादन को बढ़ाना है, ठीक है। तो ये एक चीज़ जो है, ये दो चीज़ जो है एक नई चीज़ शुरुआत हो गई थी 1974 से 79 के बीच में, ठीक है। तो ये था पांचवा पंचवर्षीय योजना। अब उसके बाद देख लेते हैं अनुवर्त योजना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मेंस में आपके कई बार आया है कि अनुवर्त योजना किसे कहते हैं, तो मैंने आपको बता दिया था, ठीक है, अनवर अनुवर्त योजना किसे कहते हैं। तो अनुवर्त योजना में क्या होता है, पिछले वर्ष के आयोजन के निष्पादन के आधार पर योजना को बनाते हैं, ठीक है। और पहली जो अनुवर्त योजना कब आई, 78 में आई, ठीक है। कब आई, पांचवी पंचवर्षीय योजना के बाद आई। तो इसके पहले वीडियोस में भी मैंने आपको बताया था, वो ये है, ठीक है। थोड़ा सा वीडियो पॉज करके और पढ़ लीजिएगा इसमें, है ना। अब आगे चलते हैं छठी योजना। ये दोनों उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी मैंने आपको लिख के यहाँ पे दे दिया, पढ़ना हो तो आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने वीडियो में क्या क्या कवर कर लिया, भारत में नियोजन का इतिहास देख लिया, उसके बाद योजना आयोग उसके कार्य देख लिया, फिर भारत में नियोजन की प्रक्रिया देख ली, ठीक है, फिर पहली पंचवर्षीय योजना से छठवीं तक का देख लिया है, ठीक है, सातवां वगैरह आगे देखेंगे, है ना। इसके बाद की वीडियो में हम देखेंगे सातवीं पंचवर्षीय योजना, आर्थिक सुधार और बारहवीं पंचवर्षीय योजना के बारे में देखेंगे। उसके बाद योजना आयोग की वर्तमान स्थिति क्या है और नीति आयोग क्या है, ठीक है। ये सारा चीज़ों को डील जो है हम अगले वीडियो में करेंगे, है ना। तो तब तक के लिए मोक क्वेश्चन है आपके लिए। योजना आयोग की विशेषताएं बताना है आपको, योजना आयोग के कार्य लिखना है, तो जैसे मैंने आपको समझाया था अच्छे से, ठीक है, तो राइटिंग प्रैक्टिस कर लीजिएगा। भारत में नियोजन की विशेषताएं बताना है आपको, ठीक है, तो ये मैंने बताया था आपको। क्योंकि अब क्या होगा कि जैसे योजना का प्रकार है आदेशात्मक आयोजन और निर्देशात्मक आयोजन, ठीक है, तो क्या होगा उसको ना पूछ के ये बोल देगा कि भारत में नियोजन की विशेषताएं लिखिए, ठीक है, तो क्योंकि दोनों का मिक्सचर है वो दोनों, ठीक है, तो इसलिए ये पूछ देगा क्योंकि ये ज़्यादा आसान है इसीलिए, ठीक है, और दोनों चीज़ें कवर हो जा रही है। उसके बाद पहली पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित हुई है, प्रीलिम्स का क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसको कमेंट सेक्शन में बताना है आपको। दूसरी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर है, तो मैंने बताया है आपको, ठीक है। उसके बाद योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है और पहला अध्यक्ष कौन था, ये भी बताना है आपको कमेंट सेक्शन में, ठीक है। प्लांट ऑफ इकोनॉमी किसकी किताब है, तो ये बताना है। भारत में नियोजन में कौन कौन सी संस्था भाग लेती है, तो ये मैंने आपको पॉइंट आउट किया था। भारत में पहली औद्योगिक नीति कब बनाई, ये, ठीक है, तो ये बताया मैंने आपको, अंडरलाइन कर दिया है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब हमेशा पूछा जाता है, ठीक है। भाखड़ा नांगल डैम कौन सी नदी में बना है और कहाँ बना है ये बताना है आपको। हरित क्रांति के पिता किसे कहते हैं ये बताना है आपको। और पहली बार पंचवर्षीय योजना में गरीबी उन्मूलन का उद्देश्य किस पंचवर्षीय योजना में रखा गया, ठीक है। ये सारे मॉक क्वेश्चन है जो दो दो नंबर के टाइप के लगते हैं आपको, उसको कमेंट सेक्शन में बताना है आपको। और जो बड़े क्वेश्चन हैं जैसे ये शुरू के दो या तीन हैं तो इसको आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे तो अच्छा है, नहीं लिखेंगे तो घर में प्रैक्टिस करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में ये देखना है हम लोगों ने बता दिया था मैं आपको, ठीक है। तो एक कुछ रेफरेंस है, मैं जहाँ से कुछ लिया हूँ सभी चीज़ें, ठीक है, फ़ोटोज़ वगैरह। तो एक फ़ोटो है कोरा से लिया हूँ, ठीक है। तो भाई कोरा वाले नाराज़ नहीं होंगे, है ना। तो अभी हम लोगों ने क्या कवर कर लिया भाई, योजना आयोग और इसके कार्य, ठीक है। तो ये दो चीज़ जो है कंप्लीट कर लिया और ये तो कंप्लीट हो गया। अगले में देखेंगे बारहवीं पंचवर्षीय योजना, तो यहाँ तक कंप्लीट हो जाएगा और यहाँ तक भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये पिलर जो है आपका कंप्लीट हो जाएगा अगले अगले वीक में, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अब अगले वीडियो में। आज के वीडियो में बस इतना ही। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक बटन पर क्लिक करें और जो भी डाउट्स हैं, क्वेरीज हैं, सुझाव हैं और सभी क्वेश्चंस के आंसर हैं, उन सभी का जवाब कमेंट सेक्शन में दें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें और फॉलो करें हमारे फेसबुक और ट्विटर में, क्योंकि चैनल से जुड़ी हुई जितनी भी जानकारियाँ हैं हम सबसे पहले इन्हीं पेजेस पर शेयर करते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं अब अगले वीडियो में।